करनाल के सामान्य अस्पताल में अब ऑक्सीजन के अभाव में मरीजों को इधर उधर नहीं भागना पड़ेगा और न ही उन्हें अब दूसरे अस्पतालों में ऑक्सीजन के लिए रेफर करना पड़ेगा, क्योंकि अब शीघ्र ही सामान्य अस्पताल में ऑक्सीजन पैदा करने वाला प्लांट लगने जा रहा है, जिससे ऑक्सीजन के सिलेंडरों पर निर्भरता भी खत्म हो जाएगी और विभाग का समय और पैसा दोनों ही बचेंगे। यह प्लांट हवा से ऑक्सीजन ग्रहण करेगा और पाइपों के माध्यम से इसकी सप्लाई सामान्य अस्पताल के प्रत्येक बेड तक होगी। मौजूदा समय में अभी तक 120 से अधिक बेड पर ऑक्सीजन की सप्लाई है। सामान्य अस्पताल के 200 से अधिक बेड पर यह सप्लाई शीघ्र ही शुरू हो जाएगी। इस ऑक्सीजन प्लांट की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। अब केवल केंद्र सरकार द्वारा इस प्लांट को संचालित करने के लिए जिन मशीनों की आवश्यकता है और उनका इंतजार है। इसके अलावा सामान्य अस्पताल के लेबर रूम की क्षमता भी बढ़ाई जा रही है। लेबर रूम में बेडों की संख्या 24 से बढ़ाकर 50 करने की तैयारियां जोरों पर हैं। इसके अतिरिक्त सामान्य अस्पताल से ई संजीवनी सुविधा भी शुरू की जा चुकी है। इस सुविधा के माध्यम से मरीज घर बैठे ही फोन के माध्यम से डॉक्टरों से बात कर सकता है। उन्हें अपनी तकलीफ बताकर दवा भी लिखवा सकता है। यह दवा उन्हें अपने नजदीकी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों से निःशुल्क मिलेगी। करनाल से तरुण मदान की रिपोर्ट।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूं कि लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए करनाल का स्वास्थ्य विभाग हमेशा से प्रयासरत रहा है, लेकिन अब आने वाले दिनों में करनाल के सामान्य अस्पताल में क्या-क्या सुविधाएं आम जनता के लिए उपलब्ध होंगी और किन-किन दिक्कतों से स्वास्थ्य विभाग को निजात मिलेगी, इसके बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं करनाल के सामान्य अस्पताल के पीएमओ डॉक्टर पीयूष शर्मा जी। शर्मा सर, सबसे पहले आपका Samachar Express में स्वागत है।
सबसे पहले तो मैं करनाल की जनता को इस टीकाकरण, सरकार द्वारा टीकाकरण कार्य शुरुआत करने के लिए मैं बधाई देना चाहता हूँ कि करनाल में टीकाकरण कार्यक्रम शुरू हो हो चुका और जिसमें सभी लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। और मैं सभी लोगों से अपील करूंगा कि अपना ही बारी आने पर टीका अवश्य लगवाएं। जो टीका बिल्कुल सेफ है, बिल्कुल सुरक्षित है और बहुत इफेक्टिव है। सभी स्वास्थ्य कर्मचारी और डॉक्टर, ज़्यादातर स्वास्थ्य कर्मचारी और डॉक्टर टीका लगवा चुके हैं। सिर्फ यही दिखाने के लिए कि टीका बिल्कुल सेफ है, किसी तरह से घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक
डॉक्टर साहब, हमें जानकारी मिली है कि करनाल के सामान्य अस्पताल में ऑक्सीजन जनरेट प्लान प्लांट लगने जा रहा है। डॉक्टर साहब, इसके लगने के बाद हमारी डिपेंडेंसी, जो हमारी डिपेंडेंसी है, जो सिलेंडर हैं, ऑक्सीजन के सिलेंडर हैं, उनसे ख़त्म हो जाएगी। स्टैंड मोड पर हमें उन पर ज़रूर रखना पड़ेगा। जो ये प्लांट लगने जा रहा है सर, ये वर्क कैसे करेगा और ये कब तक सामान्य अस्पताल में लग जाएगा?
ये सरकार का एक बड़ा सराहनीय कदम है कि सभी अस्पतालों में ऑक्सीजन की जो डिपेंडेंसी थी वो ख़त्म करने जा रही है। जैसा कि पीछे इमरजेंसी में सरकार ने महसूस किया कि ऑक्सीजन की जो कमी हॉस्पिटल में रहती है, इसके लिए हमें कोई प्राइवेट फैक्ट्रियों के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ता था, फिर ट्रांसपोर्ट वहाँ से होती थी आगे। तो सरकार ने इसके लिए यही सोचा है कि ऑक्सीजन प्लांट ही हम हॉस्पिटलों में लगा दिए जाएं। इसी कड़ी में सर, हमारी हरियाणा सरकार और सेंट्रल सर, गवर्नमेंट के सहायता से एक ऑक्सीजन प्लांट हमारे सिविल हॉस्पिटल करनाल में भी लगाया जा रहा है। इस प्लांट की कैपेसिटी 200 बेड्स की कैपेसिटी है, क्योंकि हमारा जो हॉस्पिटल है ये 200 बेडेड हॉस्पिटल है। ये जो प्लांट है ये एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को ड्रा करेगा और इसको मशीन उसमें कन्वर्ट करके सिलेंडर से थ्रू जो पाइपलाइंस हैं उनके थ्रू पेशेंट तक पहुंचेगा। अभी तक जो प्रोसेस चलता था वो हम जो ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स होते थे, जो फैक्ट्रियां थी ऑक्सीजन प्रोड्यूस करने की, वहाँ से सिलेंडरों में हम ऑक्सीजन लेके आते थे और उसके बाद पेशेंट को वो ऑक्सीजन दी जाती थी। इससे खर्चा भी सरकार का आता था, ट्रांसपोर्ट का भी पड़ता था और फिर कभी ऑक्सीजन उनके पास होती थी, कभी नहीं होती थी, तो जब ज़्यादा डिमांड के टाइम में समस्या भी आ जाती थी।
डॉक्टर साहब, अगर हम बात करें ये प्लांट कब तक स्टार्ट हो जाएगा और ये कितने परसेंट ऑक्सीजन को कन्वर्ट करता है एयर से?
ये प्लांट जो 90% ऑक्सीजन सप्लाई करता है, यूजुअली जो मेडिकल के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है वो 90 से 95% की ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, तो ये 90% के आसपास जो ऑक्सीजन ड्रा करेगा और ये एटमॉस्फेरिक एयर से ऑक्सीजन ड्रा करेगा। इसमें जो मशीनरी है वो सारी भारत सरकार के द्वारा प्रायोजित है और भारत सरकार ही इसकी सारी मशीनरी को सप्लाई करेगा। हमारे लिए जो कार्य था, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करके देना था, तो हम जैसे सरकार की उम्मीद थी कि जनवरी के आखिर तक हमें इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार चाहिए, तो हमने अपना कार्य समय पर पूरा करते हुए हमने जो भी उनकी रिक्वायरमेंट थी एक रूम की और उसके इंफ्रास्ट्रक्चर की, एरी रूम था, उसकी हमने पूरी कर ली है, तैयारी पूरी कर ली है। और जैसे ही ऑक्सीजन प्लांट की जो मशीनरी है वो भारत सरकार से आएगी, वहाँ लगते ही यहाँ काम तुरंत शुरू कर दिया जाएगा।
देखिए, ये डॉक्टर पीयूष शर्मा हैं, इन्होंने बताया कि अब जो ऑक्सीजन सिलेंडरों पर हमारी डिपेंडेंसी थी अब वो ख़त्म होने जा रही है, क्योंकि भारत सरकार द्वारा एक प्लान तैयार किया गया जिसके तहत हर एक हॉस्पिटल के अंदर ऑक्सीजन जनरेट प्लांट लगाया जाएगा। मैं आपको बता दूं कि ये जो प्लांट है ये एयर के थ्रू ऑक्सीजन को ड्रॉ करेगा और उसके द्वारा ही ये मरीजों तक पहुंची जाएगी। करनाल के सामान्य अस्पताल 200 बेड है और इनका पूरा का पूरा प्लान ये है कि 200 बेड तक वो पाइपलाइन जाए और हर अगर किसी भी पेशेंट को किसी भी समय ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है तो तुरंत उसे उसके बेड पर ही मिल जाए। इससे पहले जो इनकी डिपेंडेंसी थी, जो ये निर्भर थे, वो थे ऑक्सीजन सिलेंडर पर। ऑक्सीजन सिलेंडर फैक्ट्रियों के माध्यम से आता था, कभी उनके पास शॉर्टेज होती थी, फिर ट्रांसपोर्टेशन का काम चलता था, उसमें काफ़ी सारा समय लगता था, काफ़ी सारा पैसा लगता था। लेकिन एक बार ये प्लांट लग जाने के बाद वो डिपेंडेंसी ख़त्म हो जाएगी और, और जो है जिस ट्रामा सेंटर को या जिस हॉस्पिटल को कभी ड्रामा सेंटर या कभी रेफर सेंटर की संज्ञा दी जाती थी, वो संज्ञा बिल्कुल ख़त्म होने जा रही है। वो जो नाम इसको दिए गए थे वो नाम अब वो ख़त्म होने जा रही है। अभी ट्रामा सेंटर का मतलब ट्रामा सेंटर रहेगा। डॉक्टर साहब, अभी तक फ़िलहाल 200 बेड हैं, अभी तक फ़िलहाल कितने बेडों पर ऑक्सीजन की पाइपलाइन बिछी है?
हमारे पास अभी तक जो थी, हमने पहले शुरू में काफ़ी कम बेड्स थे हमारे ऑक्सीजन वाले, फिर हमने अपने संसाधनों को बढ़ाकर हमने 120 बेड्स तक ऑक्सीजन के पाइपलाइन पहुंचाए थे। परंतु अब सरकार की मदद से और सरकार के इस कार्यक्रम के द्वारा हर बेड के ऊपर ऑक्सीजन पहुँच रही है और अब हमारे पास 200 बेडेड हॉस्पिटल हैं और बाकी सारे कैजुअल्टी और एसएनसीयू के बेड मिला के हमारे पास लगभग 230 बेड्स हैं। तो अब प्लान ये है कि 230 के 230 बेड्स के ऊपर ही ऑक्सीजन पाइप पहुँच जाएगी ताकि पेशेंट को ऑक्सीजन की यदि ज़रूरत हो तो उसके बेड पर ही ऑक्सीजन मिल सके और पेशेंट को इमरजेंसी के टाइम में इधर उधर ना घूमना पड़े।
देखिए, मैं आपको फिर से बता दूं कि सरकार द्वारा इनको जो इंस्ट्रक्शन दी गई थी, जिनसे जो डिमांड की गई थी, जो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्होंने तैयार करना था, करनाल के सामान्य अस्पताल में वो इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो चुका है और उसकी रिपोर्ट भारत सरकार को दी जा चुकी है। जैसे ही भारत सरकार द्वारा वो मशीनरी भेजी जाएगी, वो यहाँ पर सेटअप हो जाएगा। और सेटअप होने के बाद जो यहाँ पर सभी बेड, जो कि तकरीबन 230 बेड हैं, उन सभी बेडों पर ही ऑक्सीजन की सप्लाई शुरू हो जाएगी ताकि मरीजों को इमरजेंसी के दौरान इधर उधर ना भागना पड़े। डॉक्टर साहब, इसके अलावा लेबर रूम की एक्सटेंशन को लेकर आपका क्या प्लान है और वो कब तक पूरा होने के चांसेस हैं?
देखो, पहले ऑक्सीजन के पाइपलाइन वहाँ पे भी हर बेड के ऊपर पहुँच रही है और ये कार्य चल रहा है। ऑक्सीजन हर बेड के ऊपर ऑक्सीजन पाइपलाइन का कार्य चल रहा है। इसी तरह हमने ये अनुभव किया था कि जब हमारे ऊपर हॉस्पिटल के ऊपर जब कोविड टाइम में हमारे ऊपर लोड पड़ा, क्योंकि आसपास के जिलाओं जिलों से और काफ़ी प्राइवेट अस्पतालों ने भी अपना कार्य बंद कर दिया था, तो उस वक्त हमारा सिविल हॉस्पिटल करनाल ही एक ऐसा हॉस्पिटल था जो नॉन कोविड सेवाएं भी दे रहा था। इस कारण हमारे पास रश काफ़ी हुआ और अभी हमने जो इस रश को देखते हुए हमारे पास जो एग्जिस्टिंग लेबर रूम था वो छोटा पड़ रहा था। इन सब की देखते हुए हमने सरकार की मदद से इस लेबर रूम को बढ़ाने की कोशिश की है। पहले हमारे पास लेबर रूम में 24 बेड थे, अब हम इसको बढ़ा के लगभग 50 बेड का लेबर रूम बना रहे हैं, जिसके लिए कंस्ट्रक्शन कार्य चल रहा है और उम्मीद है कि जल्दी ही कंस्ट्रक्शन कार्य पूरा हो जाएगा।
देखिए, मैं आपको फिर बता दूं कि अभी तक मौजूदा समय में जैसा कि डॉक्टर पीयूष शर्मा ने बताया कि कोविड के दौरान अधिकांश अस्पतालों ने अपनी सेवाएं बंद कर दी थी, उस समय मजबूरी थी लॉकडाउन के दौरान, लेकिन करनाल का सिविल हॉस्पिटल एक ऐसा हॉस्पिटल था जहां पर नॉन कोविड सुविधाएं दी जा रही थी, जिस कारण यहां पर काफ़ी भीड़ हो गई थी। सबसे ज़्यादा समस्या आ रही थी गर्भवती महिलाओं के लिए। उस समय इनको ऐसा महसूस हुआ कि ये लेबर रूम छोटा पड़ रहा है और इसको एग्जिस्ट किया जा रहा है, इसको बढ़ाया जा रहा है। यहाँ पर पहले मौजूदा समय में 24 बेड अभी तक हैं जो काम कर रहे हैं, लेकिन अब इनको बढ़ाकर 50 बेडों तक पहुंचाने का इनका वो है प्रोग्राम है और जो शीघ्र ही पूरा हो जाएगा। मैं आपको एक बार फिर बता दूं, कंस्ट्रक्शन कार्य लगभग पूरा हो चुका है। आगामी जो रणनीति, आगामी जो प्लान है, वो इनके वो इन्होंने रोड मैप भी उसका तैयार कर लिया, उसी के अनुसार कार्रवाई की जाएगी। सर, एक चीज़ बताइए, आपने ई संजीवनी सुविधा सरकार द्वारा की गई है, इसका क्या प्रावधान है और इससे जनता को कितना को लाभ मिल रहा है? और अगर हम बात करें तो यहाँ ई संजीवनी पर डेली कितनी कॉल्स आ जाती होंगी और पेशेंट किस तरह से कॉल कर सकता है?
कोविड की सिचुएशन को देखते हुए सरकार ने एक अन्य सुविधा भी आम जनता के लिए शुरू की है, जो कि हम सामान्य अस्पताल, अपने सिविल अस्पताल करनाल में भी शुरू कर चुके हैं। इसमें मरीज घर बैठे बैठे अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकता है और जो भी प्रिस्क्रिप्शन उसको दी जाती है वो कहीं पे भी किसी भी सिविल हॉस्पिटल में दिखा के उससे मेडिसिन प्राप्त कर सकता है। घर से अपने मोबाइल के द्वारा इस ई संजीवनी ऐप के अपलोड करके पेशेंट सीधे डॉक्टर से कंसल्ट कर सकता है और हर रोज़ यहाँ ड्यूटी के हिसाब से दो डॉक्टर हमारे ड्यूटी पे होते हैं और जो भी पेशेंट की क्वेरी होती है या जिसको रिक्वायरमेंट होता है उसको पूरा किया जाता है। उस ई संजीवनी के माध्यम से उसको ट्रीटमेंट दी, दिया जाता है और उसको प्रिस्क्रिप्शन दी जाती है और उस प्रिस्क्रिप्शन को दिखाकर जो भी उसके आसपास हॉस्पिटल पड़ता है उससे वहाँ से मेडिसिन ले सकता है वो। अभी तक हमारे पास लगभग हर रोज़ आठ से दस कॉल ऐसी आ रही हैं जो ई संजीवनी के माध्यम से पेशेंट ट्रीटमेंट चला चला रहे हैं।
डॉक्टर साहब, अगर ई संजीवनी के माध्यम से जो भी पेशेंट को प्रिस्क्रिप्शन दी जाती है वो किसी भी हॉस्पिटल में दिखा के, जो आसपास के सरकारी हैं, P S C C S पे है, वहाँ पर दिखा के फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसिन ले सकता है।
सरकारी हॉस्पिटल, हाँ, ई ई संजीवनी में जो प्रिस्क्रिप्शन दी जाती है वो किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल को दिखा के मेडिसिन, पेशेंट मेडिसिन प्राप्त कर सकता है।
देखिए, ये एक ही बड़ा ही सराहनीय कदम जो भारत सरकार द्वारा उठाया गया, स्वास्थ्य विभाग द्वारा उठाया गया है कि जो मरीज है वो घर बैठे ही डॉक्टर से कंसल्ट कर सकता है और इसके अलावा ई संजीवनी के माध्यम से डॉक्टर डॉक्टर द्वारा मरीज को जो भी दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की सक, की जाती हैं वो वो दवाइयाँ अपने नज़दीकी P S C C S C centre में वो प्रिस्क्रिप्शन दिखाकर फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकता है। उसे किसी तरह का चार्ज नहीं देना पड़ेगा, किसी तरह का कॉस्ट नहीं पे करना पड़ेगा। उसे सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन दिखानी है और उसको डॉक्टर द्वारा लिखी गई सारी की सारी दवाइयाँ उसे मिल जाएंगी। सर, अगर हम बात करें करनाल के सामान्य अस्पताल में ईडीएल की, जिसे हम इसेंशियल ड्रग लिस्ट कहते हैं, उसके हिसाब से ईडीएल के हिसाब से हम यहाँ पर कितनी दवाओं की जो स्वास्थ्य विभाग है, करनाल का स्वास्थ्य विभाग है या जो आपका जो डिपार्टमेंट है, कितनी दवाइयों की पूर्ति की जा रही है?
मुझे ये बताते हुए बड़ी खुशी है कि हमारे सामान्य अस्पताल करनाल में जितने भी एसेंशियल ड्रग लिस्ट की जो दवाइयाँ अवेलेबल हैं हमारे स्टोर में 100 परसेंट हमारे यहाँ अवेलेबल हैं। हमारे यहाँ लगभग 515 आइटम्स जो हैं स्टोर में इस वक्त उपलब्ध हैं। और अगर इमरजेंसी के परचेज़ में भी जो भी दवाई की ज़रूरत पड़ती है, हमारे पास एसकेएस में सफिशेंट फंड हैं, तो अगर हम तो उसमें इमरजेंसी से भी हम परचेज़ कर सकते हैं। तो 99 परसेंट हमारी जो मेडिकल के रिक्वायरमेंट है, मेडिसिन के रिक्वायरमेंट है, लोगों के रिक्वायरमेंट है, हम उसको पूरा कर पाने में सफल हो रहे हैं।
देखिए, ये थे हमारे साथ डॉक्टर पीयूष शर्मा, करनाल के सामान्य अस्पताल के पीएमओ। इन्होंने हमें यह भी बताया कि जो ईडीएल है, सरकार द्वारा जो लिस्ट जारी की गई थी, जिसे कि इसेंशियल ड्रग लिस्ट कहा जाता है, उसके हिसाब से 500 से अधिक, करीब 515 दवाइयाँ यानी कि 99 परसेंट मेडिसिन इनके पास उपलब्ध हैं। और अगर इमरजेंसी में कोई दवा ख़त्म हो जाती है तो इनके पास इतने फंड्स भी हैं, इतना बजट भी है कि वो उसको परचेज़ कर सकता है। इसके अलावा ई संजीवनी का क्या प्रावधान है, और जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि विषम परिस्थितियों में ऐसे मरीज जिन्हें कि ऑक्सीजन की ज़रूरत है, अब वो दिक्कत यहाँ पर आने वाले कुछ ही समय में दूर हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगने जा रहा है। इसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो चुका है। अब अगर दरकार है तो इतनी कि सरकार द्वारा मशीनरी भेजी जाए, उसे यहाँ पर सेटअप किया जाए। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary, Samachar express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.